नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका focus SSC railway YouTube channel पर। आज के हम इस वीडियो में आपके लिए रेलवे क्रैश कोर्स के अंतर्गत Reasoning का पार्ट नंबर 30 आप लोग लिए लेके आए हैं, जिसमें हम नॉर्मलाइजेशन वाले प्रश्नों को हल कराते हैं। देखिए, नॉर्मलाइजेशन वाले वो प्रश्न होते हैं जो आपके शिफ्ट में, जिस शिफ्ट में कठिन प्रश्न पूछे जाते हैं, वो काफ़ी बच्चे इस टाइप के प्रश्नों को छोड़ देते हैं, चाहे Reasoning हो या मैथ हो। अगर आप इस टाइप के प्रश्नों को कर ले रहे हैं, आपके शिफ्ट में प्रश्न पूछे जाते हैं, आप करके आते हैं, तो इन प्रश्नों पर नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा ज़रूर मिलता है। अत्यधिक महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं, इसलिए आप लोग पूरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए, आज के हमारे सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के सामने है, आप लोग इसका आंसर बताइए क्या होगा। देखिए, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, दिए गए विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो श्रृंखला को पूर्ण करेगा। देखिए, ये हमारा मिसिंग नंबर के अंतर्गत आता है। कैसे पता करेंगे? हमारा 2 से 5 कैसे हुआ, 5 से 9 कैसे हुआ, 9 से आपका 19 कैसे हुआ, 19 से 37 कैसे हो रहा और 37 से 75 कैसे हो रहा। तो देखिए, मैं हमेशा अपने वीडियो में बताता हूँ Reasoning के, अगर संख्याएं अचानक से बढ़ेंगी बहुत बहुत अधिक तो आपका गुणा होता है, और बहुत अधिक अधिक अचानक से घट जाती है तो भाग होता है। अगर धीरे धीरे बढ़ेंगी और धीरे धीरे घटेंगी तो आपका जोड़ या घटा होता है। देखिए, अब इस प्रश्न को ही देखिए, 2 से 5 कैसे हो रहा। तो देखिए, इसका हमें 2 गुना करके, ये हम यहाँ पे 2 गुना करेंगे, ठीक है, गुना 2 करेंगे और प्लस 1 करेंगे, यहाँ पे गुना 2 करके प्लस 1 करेंगे तो 2 दूनी 4, 4 1 कितना हो जाएगा 5। अब यहाँ भी हम गुना 2 करेंगे लेकिन यहाँ माइनस 1 करेंगे, गुना 2 करेंगे 10 हो जाएगा, 10 में से 1 जाएगा 9 बचेगा। अब यहाँ 9 में भी गुना 2 करेंगे, इसका गुना 2 करके प्लस 1 करेंगे तो 18 आपका ये हो जाएगा, 18 प्लस 1 करेंगे तो 19 हो जाएगा। ठीक है, समझिएगा हो क्या रहा प्रश्न में, पहले 2 गुना हो रहा, 2 गुना सब में होगा, बस एक में प्लस 1, एक में माइनस 1, एक में प्लस 1, एक में माइनस 1। अब देखिए 19 में यहाँ हमने गुना 2 किया, यहाँ पे हमने क्या किया था, प्लस 1 किया था, तो यहाँ पे हमें माइनस 1 करेंगे तो कितना हो जाएगा, 19 दूना 38 होता, 38 में से 1 जाएगा तो कितना हो जाएगा, 37 हो जाएगा। अब देखिए यहाँ 37 में हम गुना 2 करेंगे, यहाँ पे माइनस 1 किए थे तो यहाँ प्लस 1 करेंगे तो हो जाएगा 74, 74 1 करेंगे तो 75 हो जाएगा। अब उसी अनुसार यहाँ पे देखिए हम 75 में गुणा 2 करेंगे, गुणा 2 सब में होगा, यहाँ पे प्लस 1 था, ठीक है, तो यहाँ पे माइनस 1 करेंगे तो ये हो जाएगा आपका कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा 150, और 150 में से 1 जाएगा तो आपका 149 हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी सही है। देखिए प्रश्न में कुछ नहीं हो रहा था, ध्यान से समझिए मैं जो बताने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए गुना 2 सब में होगा, ठीक है, गुना 2 सब में होगा, एक में प्लस 1 पहले होगा, फिर गुना 2 सब में होगा, फिर माइनस 1 होगा, फिर गुना 2 होगा, फिर प्लस 1 होगा, फिर गुना 2 होगा, फिर माइनस 1 होगा, ठीक है, फिर गुना 2 होगा, फिर प्लस 1 होगा, फिर गुना 2 होगा, उसके बाद क्या हो जाएगा, माइनस 1 हो जाएगा। मतलब क्या हो रहा है, गुना 2 सब में होगा, उसके बाद आपका क्या हो जाएगा, प्लस माइनस रहेगा, प्लस माइनस, प्लस से स्टार्ट करेंगे, देखिए गुना 2 करेंगे, फिर प्लस ऐड करेंगे 1, फिर गुना 2 करेंगे, फिर माइनस 1 ऐड करेंगे, माइनस 1 करेंगे, ठीक है, फिर गुना 2 करेंगे, फिर प्लस 1 ऐड करेंगे। देखिए गुणा 2 सब में होगा, ठीक है, गुणा 2 आपका जो है सब में होगा, सब में बस आपका एक में +1 रहेगा, उसके बाद अगर जिसमें +1 करेंगे उसके अगली वाली संख्या में -1 कर देंगे, बस आपका आंसर आ जाएगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न था, आप लोग इसको अच्छे से नोट करिएगा क्योंकि इन प्रश्नों को बच्चों ज़्यादातर करके स्किप कर देते हैं। इसका ऑप्शन आपका नंबर बी सही था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा। देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या कह रहा है, निम्नलिखित में सही विकल्प का चयन करें। जैसे देखिए यहाँ जैसे और वैसे लिखा गया, आप इससे कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा, लेकिन इस टाइप के प्रश्न पूछा जाता है इसलिए मैंने आप लोग के लिए लेके आया। देखिए जैसे कुंद का तेज से क्या संबंध है, वैसे रोपने का क्या संबंध होगा। तो देखिए प्रश्न को ध्यान से समझेंगे, हमारा अगर जैसे भी इसको नहीं पढ़ेंगे तो ये आपको एक समझाने के लिए लिखा गया है जैसे वैसे, बस हमको ये पता करना कुंद से तेज कैसे हुआ और रोपने से हमारा क्या होगा। तो देखिए हम इन प्रश्नों को अच्छे से पहले देखते हैं, नहीं तो आप गलती कर सकते हैं। रोप के देखिए रोप से रिलेटेड कई सारी चीज़ें दी गई हैं, फसल हो गया, किसान हो गया, बीज हो गया, काटना हो गया, लेकिन पहले हम इसमें आपको निकालते हैं इन दोनों का मतलब क्या है। देखिए कुंद क्या है आपका तेज का विपरीत है, ये क्या है आपका कुंद क्या है आपका तेज का विपरीत है, ठीक है, कुंद क्या है तेज का विपरीत है। तो हमारा देखिए रोपना किसका विपरीत होगा, रोपना हमारा रोपना काटने का विपरीत है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। इस पे क्या होगा हमारा काटना, कौन सा ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। देखिए प्रश्न इंपॉर्टेंट था, आप लोग नोट करिएगा, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न था। आप लोग इस टाइप के प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं और आप लोग जल्दबाजी में गलतियां जरूर कर देते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा। देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये आपका RRC group D Allahabad में जो एग्जाम हुआ था वहाँ पे पूछा गया प्रश्न है। देखिए आपका Reasoning में दोस्तों आपका जीके से भी पूछ सकता है और करंट अफेयर से भी पूछ सकता है। Reasoning एक ऐसा सब्जेक्ट है आपका कहीं से भी पूछ सकता है, बस आपको समझने की ज़रूरत रहती है। इससे आपका देखिए जीके भी तैयार हो जाएगा। देखिए प्रश्न को इसे पढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा, दी गई समरूपता के आधार पर नहीं दिया गया शब्द अक्षर ज्ञात कीजिए। हमारा नैनीताल उत्तराखंड और मुन्नार से क्या संबंध है। पहले देखिए हम इन दोनों को समझते हैं कि इन दोनों के बीच हो क्या रहा है, तभी हमारा ये नेक्स्ट वाला चीज़ पता चलता है कि नेक्स्ट में क्या होगा। देखिए हमारा नैनीताल देखें तो ये उत्तराखंड में ज़रूर आता है, लेकिन ये है क्या। देखिए जिस प्रकार हमारा नैनीताल जो उत्तराखंड राज्य का क्या है, ये हिल स्टेशन है। क्या है ये हिल स्टेशन है, ठीक है, समझिएगा हिल स्टेशन है। तो उसी अनुसार मुन्नार देखिए कहाँ का हिल स्टेशन है, ये हमारा केरल राज्य का हिल स्टेशन है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी सही है। देखिए ये जीके से भी रिलेटेड क्वेश्चन है, यहाँ से आप लोग जरूर इसको नोट करिएगा क्योंकि यहाँ से आप लोगों के जीके भी तैयार हो जाएगा और Reasoning का भी प्रश्न हो जाएगा अगर पूछा जाता है तो। देखिए ये क्योंकि एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, रेलवे में एग्जाम जो है प्रीवियस पेपर के अकॉर्डिंग ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए आप लोग प्रीवियस पेपर के प्रश्नों को ज़्यादा प्रैक्टिस करिए और नोट भी करते रहिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4 है हमारा। देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये प्रश्न भी आपका RRB Secunderabad 2001 में पूछा गया प्रश्न है। प्रश्न को ध्यान से समझते हैं। दी गई समरूपता के आधार पर नहीं दिया गया शब्द या युग्म ज्ञात कीजिए। देखिए आप लोग यहाँ भी गलती कर सकते हैं। देखिए जहाज और कप्तान समाचार पत्र में क्या संबंध है। देखिए क्यों गलती कर सकते हैं, देखिए समाचार पत्र से देखें तो आपका संपादक भी रिलेट कर रहा है, मुद्रक भी रिलेट कर रहा है, प्रकाशक भी रिलेट कर रहा है, देखिए पाठक भी उसके अंतर्गत लग रहा है। लेकिन इसको कैसे समझेंगे, पहले हम इसको देखते हैं। जब तक हमारा ये नहीं पता चलेगा जहाज और कप्तान में क्या संबंध है हमारा इन दोनों के बीच, तब तक हम यहाँ पे नहीं निकाल सकते, गलती कर सकते हैं। तो देखिए हमारा जिस प्रकार जहाज़ का उत्तरदायित्व किस पर होता है, कप्तान पर होता है। जो उत्तरदायित्व होता है जहाज़ का वो कप्तान के ऊपर होता है। उसी अनुसार हमारा जो है समाचार पत्र का उत्तरदायित्व किस पर होता है, संपादक पर होता है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी सही है। आप लोग इसको नोट करिएगा, बहुत कन्फ्यूजन वाले प्रश्न होते हैं और ज़्यादातर बच्चे गलत भी कर देते हैं जल्दबाजी में। दोस्तों इसी तरह के हम आप लोगों के लिए मैथ और Reasoning के आप लोगों के लिए रेगुलर आपका इंपॉर्टेंट प्रीवियस पेपर में पूछे गए प्रश्नों को लाता हूं। अगर आप इस टाइप के प्रश्नों को प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप लोगों का एक अच्छा एवरेज आएगा, आपका नॉर्मलाइजेशन भी फ़ायदा होगा। उम्मीद करता हूं ये क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ जितने भी स्टडी रिलेटेड ग्रुप हैं, आप लोग फेसबुक हो गया, व्हाट्सअप हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, जितने भी बच्चे तैयारी करते हैं आप ग्रुप बनाए हुए हैं उसमें ज़रूर सेंड करिएगा। दोस्तों क्लास अच्छी लगी हो तो आप चैनल पर नए भी हैं सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे इसी तरह के और महत्वपूर्ण क्लास के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।